ओम श्यान्ती, आठ नवंबर दोहजार चोबिस के एश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, आत्मा भाई-भाई की दृष्टी रख औरों को भी समझाना है, क्योंकि आत्म अभीमानी ना बनने से, तुम्हारे वच्चनों में वो ताकत नहीं रहती, जितना याद में रहेंगे, उतना जोहर बढ़ेगा, और बहुतों की बुद्धी में ज्यान बैठता जाएगा, बाब तो सबको रिफ्रेश करने आए हैं, प्रन्तु चलन भी अच्छी होनी चाहिए, भूल हो जाए, तो जट लिखना है, बाबा, हम से यह भूल हुई, बाब ने कहा हमारा बच्चा बनकर भी भूल करेंगे, तो सो गुणा वृधी हो जाएगी, माया से हारने वाले फिर वही के वही बन जाते हैं, और जो अच्छी रिती पढ़ते, खूब अटेंशन देते, वह उतना ही उच्छ नंबर में जाते हैं, इस जनम के जो भी पाप हैं, वह बाप को सुना दो, तो हलके हो जाएंगे, नहीं तो दिल अंदर खाता रहेगा, कई बच्चे जो सच नहीं बताते, माया उनको एकदम जोर से घूसा लगाती है, माया बड़ी जबरदस्त है, बलवान से बलवान होकर लड़ती है, यह भी बोक सिंग है ना, लास्ट में बाबा ने कहा, अभी तुम पुरुशोत्तम संगम युग पर उत्तम पुरुष बनने के लिए पुरुशार्थ कर रहे हो, तुम्हें बहुत मीठा वा आज्याकारी होकर रहना है, कोई भी अउगुण ना रहे, बाप का बनने से तुमने शुरू सुनना ही बंद कर देते हैं, और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, तुम यह राज योग की पढ़ाई पढ़ते हो, राजाई के लिए, यह है तुम्हारी नई पढ़ाई, प्रश्न, इस पढ़ाई में कई बच्चे चलते चलते फ सिंग में बुद्धी को बहुत कड़ी चोट लग जाती है, चोट लगने का कारण बाप से सच्चे नहीं है, सच्चे बच्चे सदा सेफ रहते हैं, ओम शान्ती, यह तो सब बच्चों को निश्य होगा कि हम आत्माओं को परमात्मा बाप पढ़ाते हैं, पांच हजार वर् तो समझ ना सके, रुखानी बाप, रुखानी बच्चे क्या होते हैं, यह भी समझ नहीं सकेंगे, तुम बच्चे जानते हो, हम सभी ब्रदर्स हैं, वह हमारा बाप भी है, टीचर भी है, सुप्रीम गुरू भी है, तुम बच्चों को यह जरूर अटोमेटिकली याद रह यहां बैठे समझ से होंगे, सभी आत्माओं का एक ही रुखानी बाप है, सभी आत्में उसको ही याद करती हैं, कोई भी धर्म का हो, सभी मनुष्य मत्र याद जिरूर करते हैं, बाप ने समझाया है, आत्मा तो सब में है ना, अब बाप कहते हैं, देहे के सब धर्म छोड अपने को आत्मा समझो अभी तुम आत्मा यहां पार्ट बजा रही हो कैसा पार्ट बजाती हो वह भी समझाया गया है बच्चे भी नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार ही समझ से है तुम राज योगी होना पढ़ने वाले सब योगी ही होते हैं पढ़ाने वाले टीचर के साथ योग जरूर रखना पढ़ता है। एम उबजिक्ट का भी मालूम रहता है इस पढ़ाई से हम फलाना बनेंगे। यह पढ़ाई तो एक ही है। इनको कहा जाता है राजाओं का राजा बनने की पढ़ाई। राज योग है ना। राजाई प्रा ही मनुष्य नहीं सिखलाते हैं पर मात्मा तुम आत्माओं को सिखलाते हैं तुम फिर औरों को सिखलाते हो। तुम भी अपने को आत्मा समझो। हम आत्माओं को बाप सिखलाते हैं यह याद ना रहने से जोहर नहीं भड़ता है। इसलिए बहुतों की बुद्धी में नह बैठता है, तो बाप हमेशा कहते हैं, योग युक्त हो, याद की यात्रा में रहकर समझाओ, हम भाई भाई को सिखलाते हैं, तुम भी आत्मा हो, वेह सबका बाप टीचर गुरू है, आत्मा को देखना है, भले गायन है, सेकंड में जीवन मुक्ती, प्रंतु इसमें मेहनत बहुत है, आत्म अभिमानी ना बनने से, तुम्हारे वच्चनों में ताकत नहीं रहती है, क्योंकि जिस प्रकार बाप समझाते हैं, उस रिती कोई समझाते नहीं है, कोई-कोई तो बहुत अच्छा समझाते हैं, कौन काटा है और कौन फूल है, मालूम तो सब पढ़ता है स्कूल में बच्चे 5-6 दरजा पढ़कर फिर ट्रांसफर होते हैं, अच्छे अच्छे बच्चे जब ट्रांसफर होते हैं, तो दूसरे क्लास के टीचर को भी जट मालूम पढ़ता है, यह बच्चे तीखे पुरुशार्थी हैं, इन्होंने अच्छा पढ़ा हुआ है, त तो ऐसे नहीं कहेंगे, यह पहले बहुत अच्छा पढ़कर आए हैं, तब अच्छा पढ़ते हैं नहीं, उस इम्तिहान में तो ट्रांसफर होते हैं, तो टीचर समझेंगे इसने पढ़ाई में मेहनत की हैं, तब आगे नमबर लिया हैं, यहां तो है ही नई पढ़ाई, ज उनमें जो अच्छी रिती पढ़ते हैं तो कहेंगे यह अच्छे पुरुशार्थी हैं, यह है नई दुनिया के लिए नई नोलेज, और कोई पढ़ाने बला तो है नहीं, जितना जितना जो अटेंशन देते हैं, उतना उच्छ नमबर में जाते हैं, कोई तो बहुत मीठे आज्यकारी होते हैं, देखने से ही पता पढ़ता है, यह पढ़ाने बला बहुत अच्छा है, इनमें कोई अउगुर नहीं है, चलन से बात करने से मालूम पढ़ जाता है, बाबा पूछते भी सबसे हैं, यह कैसा पढ़ाते हैं, इनमें कोई खामी तो नहीं है, ऐसे बहु का वार बहुत होता है यह बाप जानते हैं माया इनों को धोखा बहुत देती है भल दस वर्ष भी पढ़ाया है प्रन्तु माया ऐसी जबरदस्त है देह अहंकार आया और यह फंसा बाप समझाते हैं जो भी पहलवान है उन पर माया की चोट लगती है माया भी बलवान से बलवान होकर लड़ती है तुम समझ से होंगे बाप ने जिसमें प्रवेश किया है यह नमबर वन है फिर नमबर वार तो बहुत है ना बाप मिसाल करके एक दोका देते हैं होते तो नमबर वार बहुत है जैसे देहली में गीता बच्ची बहुत होश्यार है है बच्ची बड़ी मीठी बाबा हमेशा कहते हैं गीता तो सच्ची गीता है मनुष्य वह गीता पढ़ते हैं प्रन्तु यह नहीं समझ से हैं कि भगवान ने कैसे राजयोग सिखा कर राजाओं का राजा बनाया था बरोबर सत्युग था तो एक ही धर्म था कल की बात है बाप कहते कल तुमको इतना सहुकार बना कर गया तुम पदमा पदम भाग्य शाली थे अब तुम क्या बन गए हो तुम फील करते हो ना उन गीता सुनाने वालों से कोई को फिलिंग आती है क्या जरा भी नहीं समझ से उच ते उच श्रीमत भगवत गीता ही गाई जाती है वह तो गीता किताब बैठ पढ़ते वह सुनाते हैं बाप तो किताब नहीं पढ़ते फर्क तो है ना उनकी याद की यात्रा तो है ही नहीं वह तो नीचे गिरते ही रहते हैं सरव्यापी के ग्यान से सब देखो कैसे बन गए हैं तुम जानते हो कल्प कल्प ऐसे ही होगा बाप कहते हैं तुमको सिखला कर विशे सागर से पार कर देते हैं कितना फर्क है शास्र पढ़ना तो भक्ती मार्ग हुआ ना बाप कहते हैं यह पढ़ने से मेरे से कोई नहीं मिल वह समझ से हैं कोई भी तरफ जाओ पहुंचना तो सब को एक ही जगे हैं कभी कहते हैं भगवान किस न किस रूप में आकर पढ़ाएंगे जब बाप को आकर पढ़ाना है तो फिर तुम क्या पढ़ाते हो बाप समझाते हैं गीता में आटे में नमक मिसल कोई राइट अक्षर हैं जिसमें तुम पकड सकते हो सत्युग में तो कोई भी शास्त्रादी होते ही नहीं यह हैं ही भक्ति मार्ग के शास्त्र ऐसे नहीं कहेंगे कि यह अनादी हैं शुरू से चले आते हैं नहीं अनादी का अर्थ नहीं समझ से बाप समझाते हैं यह तो ड्रामा अनादी बरो तुम को बाप राजयोग सिखलाते हैं, बाप कहते हैं अभी तुम को सिखलाता हूँ फिर गुम हो जाता हूँ, तुम कहेंगे हमारा राज्य अनादी था, राज्य वही है, सिर्फ पावन से बदल पतित होने से नाम बदल जाता है, देवता के बदले हिंदू कहलाते हैं, है तो आदिशनातन देवी देवता धर्म के न, जैसे दूसरे सतो प्रधान से सतो रजो तमों में आते हैं, तुम भी ऐसे उतरते हो, रजों में आते हो, तो अपवित्रता के कारण देवता के बदले हिंदू कहलाते हो, नहीं तो हिंदू हिंदूस्तान का नाम है, तुम असुल में तो देवी देवता थे ना, देवताएं सदय उपावन होते हैं, अभी तो मनुष्य पतित बन गए हैं, तो नाम भी हिंदू रख दिया है, पूछो हिंदू धर्म कब किसने रचा, तो बता नहीं सकेंगे, आदिसनातन देवी देवता धर्म था, जिसको पैराडाइस हैं, वह फिर रिपीट होना है, इस समय तुम शुरू से लेकर अंत तक सब जानते हो, जानते जाएंगे तो जीते रहेंगे, कई तो मर भी जाते हैं, बाप का बनते हैं, तो माया की युद्ध चलती है, युद्ध होने से ट्रेटर बन पड़ते हैं, रावन के थे, राम के फिर रावन, राम के बच्चों पर जीत पहन, अपनी तरफ ले जाता है, कोई बिमार हो पड़ते हैं, फिर ना वहां के रहते, ना यहां के रहते, ना खुशी है, ना रंज, बीच में पड़े रहते हैं, तुम्हारे पास भी बहुत हैं, जो बीच में हैं, बाप का भी पुरा नहीं बनते, अभी तुम हो पुरुष उत्तम संगम युग पर, उत्तम पुरुष बनने के लिए पुरुशार्थ कर रहे हो, यह बड़ी समझने की बाते हैं, बाबा पूछते हैं, हाथ तो बहुत बच्चे उठाते हैं, प्रन्तु समझा जाता है, बुद्धी नह ही हैं, भले बाबा कहते हैं, शुब बोलो, कहते तो सब हैं, हम नर से नारैन बनेंगे, कथा ही नर से नारैन बनने की हैं, अज्यान काल में भी सत्य नारैन की कथा सुनते हैं, वहां तो कोई पूछ नहीं सकते हैं, यह तो बाप ही पूछते हैं, तुम क्या समझते हो, इतन हिम्मत हैं, तुम्हें पावन भी जरूर बनना है। कोई आते हैं तो पूछा जाता हैं, इस जनम में कोई पाप कर्म तो नहीं किये हैं। जनम जनमांतर के पापी तो हो ही, इस जनम के पाप बता दो तो हलके हो जाएंगे। नहीं तो दिल अंदर खाता रहेगा। सच बतलान तुम्हारी बड़ी कड़ी बोक्सिंग है, उस बोक्सिंग में तो शरीर को चोट लगती है, इसमें बुद्धी को बहुत चोट लगती है। यह बाबा भी जानते हैं, यह ब्रह्मा कहते हैं, मैं बहुत जनमों के अंत का हूँ, सबसे पावन था, अभी सबसे पतित हूँ, फिर पावन बनता हूँ, ऐसे तो नहीं कहता हूँ कि मैं महात्मा हूँ, बाप भी खातिरी देते हैं, यह सबसे जासी पतित हैं, बाप कहते हैं, मैं पराए देश, पराए शरीर में आता हूँ, इनके बहुत जनमों के अंत में मैं इसमें प्रवेश करता हूँ, जिसने पूर 84 जनम लिये हैं अब यह भी पावन बनने का पुरुशार्थ करते हैं खबरदार भी बहुत रहना होता है बाप तो जानती है न यह बाबा का बच्चा बहुत नजदीक है यह तो बाप से जुदा कभी हो नहीं सकता ख्याल भी नहीं आ सकता कि छोड़ कर जाऊं एकदम हमारे बाजू में बैठा है मेरा तो बाबा है न मेरे घर में बैठा है बाबा जानते हैं हसी कुड़ी भी करते हैं बाबा आज हमको सनान तो कराओ भोजन तो खिलाओ मैं छोटा बच्चा हूं बहुत प्रकार से बाबा को याद करता हूं तुम बच्चों को समझाता हूं ऐसे ऐ से याद करो, बाबा आप तो बहुत मीठे हो, एकदम हमको विश्व का मालिक बना देते हो, यह बात और किसकी बुद्धी में हो ना सके, बाप सबको रिफ्रेश करते रहते हैं, सब पुरुशार्थ तो करते हैं, परन्तु चलन भी ऐसी हो ना, भूल हो जाए, तो जट लिख लिखना चाहिए, बाबा हमसे यह भूल हो जाती है, कोई-कोई लिखते भी है, बाबा हमसे यह भूल हुई माफ करना, हमारा बच्चा बनकर फिर भूल करने से सोगुना वृधी हो जाती है, माया से हारते हैं, तो फिर वही के वही बन जाते हैं, बहुत हारते हैं, यह बड अंदर सेना ली, यह सब बच्चों का खेल बना हुआ है। जैसे छोटे बच्चे बेसमझ होते हैं ना, बाप भी कहते हैं, यह तो इन्हों की पाई पैसे की बुद्धी है। कहते हैं हर एक इश्वर का रूप है, तो हर एक इश्वर बन क्रियेट भी करते हैं, पालना करते हैं, फिर विनाश भी कर देते हैं, अब इश्वर कोई का विनाश थोड़े ही करते हैं, यह तो कितनी अज्ञानता हैं, इसलिए कहा जाता हैं, गुडियों की पूजा करते रहत वंडर है, मनुष्यों की बुद्धी क्या हो जाती है, कितना खर्चा करते हैं, बाप उलहना देते हैं, हम तुमको इतना बड़ा बना कर गया, तुमने क्या किया, तुम भी जानते हो, हम सो देवता थे, फिर चक्र लगाते हैं, अभी हम ब्राह्मन बने हैं, फिर हम सो देवत बनեंगे, यह तो बुद्धी में बैठा हुआ है ना, यहाँ बैठते हो तो बुद्धी में यह नॉलेज रहनी चाहिए, बाप भी नॉलेजफुल है nा, रहते भले शान्तिधाम में हैं, फिर भी उनको नॉलेजफुल कहा जाता है, तुम्हारी भी आत्मा में सारी नॉलेज रहती है न, कहते हैं इस ग्यान से तो हमारी आखें खुल गई हैं, बाप तुमको ग्यान के चक्षू देते हैं, आत्मा को सुरिष्टी के आदी मध्यांत का पता पढ़ गया है, चक्र फिरता रहता है, ब्रहमनों को ही स्वदर्शन चक्र मिलता है, देवताओं को पढ़ाने वाला कोई होता नहीं, उनको शिक्षा की दरकार नहीं, पढ़ना तो तुमको है, जो फिर तुम देवता बनते हो, अब बाप बैठ यह नई नई बातें समझाते हैं, यह नई पढ़ाई पढ़कर तुम उच बनते हो, फिर यह नॉलेज खलास हो जाए अच्छा, मेठे मेठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्से, नमस्से, गुड मॉर्निंग, धारना के लि यह अहंकार में नहीं आना है, बाप का बच्चा बनकर फिर कोई भी भूल नहीं करनी है, माया की बोक्सिंग में बहुत बहुत खबरदार रहना है, अपने वचनों वाक्षियों में ताकत भरने के लिए आत्म अभिमानी रहने का अभ्यास करना है, स्मृती रहे, बाप का लाया हुआ हम सुना रहे हैं, तो उसमें जोहर भरेगा, वर्दान, अविनाशी नशे में रहें, रुहानी मजे और मोज का अनुभव करने वाले ब्रहमन सो फरिस्ता भव, आप ब्रहमन सो फरिस्ते देवताओं से भी उचे हूँ, देवताओं जीवन में बाप का ज्यान इमर्ज नहीं होगा, पर मात्म मिलन का अनुभव भी नहीं होगा, इसलिए अभी सदा यह नशा रहे, कि हम देवताओं से भी उचे ब्रहमन सो फरिस्ता हैं, यह अविनाशी नशा ही रुहानी मजे और मोज का अनुभव कराने वाला हैं, अगर नशा सदा नहीं रहेगा, तो कभी मजे में रहेंगे, कभी मूझेंगे, स्लोगन, अपनी सेवा को भी बाप के आगे अर्पित कर दो, तब कहेंगे समर्पित आत्मा, अच्छा, ओम शान्ति, एक जरूरी सुचना, ब्रह्मा कुमारी संस्था ने एक ऐसा इतिहास रचा है, ऐसा कारिय करके दिखाया है, जो आज तक कोई कर नहीं सका, वैसे तो ये सारा कमाल शिव बाबा का ही है, लेकिन ऐसा वंडरफुल कारिय कौन सा है, ये जानने के लिए आज ये वीडियो जरूर सुनें